आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Vodafone idea के बारे में। सरकार ने अपने स्टेक के बाद में यहां पर Vodafone idea को एक फ्री हैंड दिया हुआ है। आप जहां से मर्जी चाहें वहां से पैसा ला सकते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। जितना जल्दी चाहें हमारा स्टेक अपने पास लेकर प्राइवेट इक्विटी में चेंज कर सकते हैं। Vodafone idea नई पार्टनरशिप भी कर रहे हैं, उसके बारे में इसमें बताएंगे और साथ-साथ में क्यों है हमारी बाई की रिकमेंडेशन और हमारी खुद की क्या पोजीशन है Vodafone idea में, ये बात करेंगे। देखिए, नेक्स्ट जनरेशन जो है वो आगे आने वाले समय में थ्री डी इमेजिनेशन और साथ-साथ में लाइव स्ट्रीमिंग पर बहुत ज्यादा बिलीव करती है। ये सब बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है जिसके लिए मोड मोबाइल फोन में आपको फाइव जी की रिक्वायरमेंट होगी। तो ये अब आगे आने वाले समय की एक नीड बन जाएगी जो हमारे सोसाइटी में बहुत ज्यादा डिमांड में रहेगी। इसके चलते हुए इन्होंने लाइव स्ट्रीमिंग के लिए मेटावर्स के साथ पार्टनरशिप का अनाउंसमेंट किया है। देखिए, यहां पर यूनाइटेड बेस की, यूनाइटेड किंगडम की इन्होंने एक कंपनी जो है मोबाइल स्ट्रीम पीएलसी के साथ गेमिंग लॉन्च की है, e sports metaverse services partnership with Vodafone Idea, जो कि 2022 के पहले क्वार्टर में ये अनाउंस करेंगे। ये लंदन स्टॉक एक्सचेंज में भी नोटिफाई किया है और यहां पर टॉक विद रिलायंस जियो के साथ में भी लॉन्च करने की बात चल रही है। तो मोबाइल स्ट्रीम पीएलसी, ये अच्छी बात है कि इन्होंने वोडाफोन के साथ में ऑलरेडी ये रेगुलेटरी फाइलिंग के अकॉर्डिंगली जॉइंट पार्टनरशिप कर ली है इनकी। तो ये स्टॉक अब मंडे को काफी तेजी में रहने की उम्मीद है। देखिए, टैक्स बेनिफिट जो गवर्नमेंट के द्वारा मिला है 400 करोड़ रुपए का उनको बेनिफिट एडिशनल मिला है। स्पेक्ट्रम फीस जो है I T A T ने वापस करने की बात की है और ये बहुत जल्द इनको 2014 का जो केस पेंडिंग है with the benefits of tax as well as interest 408 crore का इनको मिलेगा करीब करीब। केयर के द्वारा इनकी कंपनी की अपग्रेड की गई है, जो हमारे हिसाब से कंपनी को एक स्टेबल रेटिंग दी है नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के साथ में। ये लॉन्ग टर्म के लिए एक अच्छी convertible facility, non convertible facility जो बना रहे हैं, ये इनके लिए एक पॉजिटिव रहेगा ताकि इनको आराम से बाहर से अगर पेमेंट करना है तो लोन मिल सकता है थ्रू दिस पर्टिकुलर राउट। तो ये कंपनी के लिए एक और फर्दर पॉजिटिव न्यूज है। अब गवर्नमेंट होल्डिंग अगर बात की जाए तो यहां पर इससे इनका रिड्यूस होगा एक्सपेंसेस, क्योंकि इंटरेस्ट पे नहीं करने पड़ेंगे इक्विटी पर, जिसके चलते हुए हमने इसको शुरू से रिकमेंड किया है। हमारी एवरेज कॉस्ट छह रुपए सत्रह पैसे की है Vodafone idea की। जब ये गिर रहा था चार रुपए पैंसठ पैसे तक हमने इसको काफी अच्छी क्वांटिटी में खरीदा हुआ है। Vodafone idea दस परसेंट से ज्यादा के आसपास ऊपर चढ़ गया था यहाँ पर केयर रेटिंग के अपग्रेड के बाद में, जो कि नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर के साथ में इन्होंने किया है। अब देखिए यहाँ पर जो पॉजिटिव टेरिटरी में इसको ले जाने के लिए तीन चीजें अच्छी हो रही हैं। सबसे पहला टैरिफ हाई, ओवरऑल 25% तक का टैरिफ हाई हो चुका है ऑलरेडी, और इनके सूत्रों के अनुसार इन्होंने कहा है कि 2022 में एक बार और फिर से ये 20% का टैरिफ हाई करेंगे। तो उस हिसाब से ये बहुत अच्छी व्यू बन जाएगी इनकी, जिसके चलते हुए ARPU इनका ऊपर बढ़ना शुरू होगा, एवरेज रेवेन्यू पर यूजर। और साथ-साथ में जब लोग 2G से पलायन करेंगे 4G की तरफ को, तो ये उनके लिए एक पॉजिटिव मोमेंटम लेके आएगा कंपनी को। यहाँ पर ये अच्छी बात रहेगी हमारे हिसाब से, आगे के लिए रेटिंग इनकी फर्दर इंप्रूव होगी। हमारे हिसाब से हमने इसको बाय की रिकमेंडेशन दी है। अगला target हमारा इसका 50 रुपए का है। आप जैसे ही फंडिंग का अप्रूवल का न्यूज ऑफिशियल होगा तो ये कंप्लीट हो जाएगा इसका target 50 का बहुत जल्द। टाटा टेली सर्विसेज ने अपना विड्रॉल कर लिया है offer for government equity stake. अब Vodafone idea ही ओनली कंपनी रह गई है जिसने यहाँ पर ऑफर को दिया हुआ है और गवर्नमेंट उसको एनालाइज कर रही है। यहाँ पर 6 हफ्ते के अंदर ये प्रोसेस कन्वर्ट होने की बात चलेगी, जिसके चलते हुए 16,000 करोड़ इनको issuance of 35% equivalent stake government को दे दिया जाएगा 16,000 करोड़ में। तीन बैंक जैसा हमने बताया, यहाँ पर गवर्नमेंट पॉलिसी इस सेक्टर में क्लियर है। अब मिडिल ईस्ट के बैंक्स, यहाँ पर Qatar National Bank, Emirates National Bank and National Bank of Abu Dhabi, ये तीनों के तीनों यहाँ पर निवेश करने के इच्छुक हैं और तीनों ने 800 करोड़ से ज्यादा का निवेश करने की बात करें। एग्जैक्ट अमाउंट में कितना होगा इंडिविजुअल का वो बाद में पता लगेगा, बट यहाँ पर इन्होंने जो आपको पता ही होगा Vodafone idea चाहता है कि यहाँ पर इनको पैसे मिले और ये एक अच्छी बात रहेगी अगर बाहर से प्राइवेट बैंकर्स यहाँ पर इनको पैसे देंगे। चैनल का फाइव रूल हमेशा ध्यान रखना है, आपकी वेल्थ को प्रोटेक्ट करने के काम आएगा। और अगर हम देखें Vodafone idea का, यहाँ पर पिछले साल में सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये 4 महीनों में इसने काफी अच्छा कंसोलिडेशन किया था, नौ रुपए चालीस पैसे से लेकर बारह रुपए बीस पैसे के आसपास। अब ये एक बार बाहर निकल गया था, यहाँ पर देखिए ये इस रेंज को ब्रेक करके बाहर निकल गया था, जो कि अच्छी बात है। फिर गवर्नमेंट का जो अनाउंसमेंट आया उसके बाद फिर से आ रहा है इस रेंज के अंदर, तो ये रेंज आपके लिए बहुत बढ़िया है बाइंग के लिए। हम आपको शुरू से Vodafone idea को रिकमेंड कर रहे हैं, बहुत अच्छा Stock चलेगा जब इसकी पॉलिसी स्टेबल हो जाएंगी और यहाँ पर ARPU और बढ़ना शुरू होगा। बुलिंजर बैंड का मिड लेवल पर आ चुका है, जो कि एक पॉजिटिव टेरिटरी में दिखाना है। बैंडविड्थ अभी यहाँ पर 40 है, हो सकता है थोड़ा और कंसोलिडेशन करे फिर तेजी से बढ़े। हमारे हिसाब से interest cost can be used for 4G expansion, जो इनके लिए पॉजिटिव रहेगा। कस्टमर रिटेंशन जो हायर अदर सर्विस पर मूव कर रहे हैं, ये हॉल्ट हो जाएगा जब इनके पास 4G कस्टमर बढ़ेंगे, और ये अच्छा साइन है हमारे हिसाब से मंडे के दिन पॉजिटिव टेरिटरी में इसको रखने के लिए। इंपैक्ट हम share price को एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये 12 के ऊपर जाकर सबसे पहला target इसका 50 रुपए का है। जैसा हमने बताया हमारे पास काफी क्वांटिटी छह रुपये सत्रह पैसे के पास है, और अगर आप शॉर्ट टर्म के बाइंग लेवल या सेलिंग लेवल जानना चाहते हैं तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत हैं, प्लीज कंसल्ट योर फाइनेंशियल एडवाइजर। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।